जहीं दोस्तों स्वागति आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टोपिक के साथ अजर्बैजन रोक सको तो रोक लो अब अर्मेनिया जाएगी मिसाइल और दो धमकी इंडिया अर्मेनिया पेरेलाइब मिसाइल यह तो मेरकों भी मालूम नहीं है देखना बहुत जरूरी है और खास करके चैनल से लिए जो वीडियो है उस चैनल पर भी आप जाके सपोर्ट कर दिएगा क्योंकि ऐसी जो न्यूज वहां से भी मिलती रहे कि हमारे साथ जूड़े हो या नहीं जूड़े हो तो जूड़ी ज जो मिश्टरी जो होती है पूरी उसको हम फाइंड करके आपके समक्ष लाते है इसलिए चैनल का नाम रखा गया है मिश्टरी फाइंड है तो दोसले दोस्तों पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों स्वागत है आपका इंसाइट नॉलेज की एक और नई वीडियो में आज की पहली वीडियो वर्ल्ड अफेर से नहीं डिफेंस से रिलेटिड होने वाली है जिसके तहत हम दो बड़ी खबरों के बारे में बात करने वाले हैं दोनों ही खबर भारत की डिफेंस एक ग्रूप की तरफ से आ रही है जो कि अब अफरीका और मिडिल इस्ट के देशों में अपनी पकड मजबूत कर रहा है और एक मेगा और वहां से कल्यानी ग्रूप को मिल सकता है जानेंगे दोनों ही खबरों के बारे में डिटेल में इसलिए वीडियो को अंतक जरू दुरसल दुस्तो सामने निकल कर आ रही लेटेस अपडेट के मुताबिट डिफेंस रिसर्च और डिवलप्मेंट और्गिनाईजेशन मतलब डियाडियो अर्मीनिया के साथ बातचीत कर रही है ताकि हम अपने मिसाइल सिस्टम अर्मीनिया को सप्लाई कर सके अभी तक नि अर्मीनिया को ये मिसाइल सिस्टम सप्लाई भी करना चाते हैं खास करके फिलिपिन्स को ब्रमोस मिसाइल की सप्लाई के बाद अर्मीनिया दोरा इसे खरीदे जाने की संभावना बढ़ चुकी है जिसके अधार पर ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत अर्मीनिया को ब्रमो ब्रमोस मिसाइल की सप्लाई के लिए बातचीत कर रहा हो इसके अलावा प्रले शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल सिस्टम भी इस रेस में काफी आगे है ब्रमोस सुपर सौनिक क्रूज मिसाइल के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि ये 290 किलोमेटर की दूरी तक किसी भ अबहा कर सकती है लेकिन अर्मीनिया के लिए प्रले एक ऐसा मिसाइल सिस्टम होगा जो काफी खास होने वाला है जितना ज़्यादा डर अजर्बाइजान और तुर्की को ब्रमोस से है उतना ही प्रले मिसाइल से भी है क्योंकि प्रले एक कम दूरी तक हमला करने वाली बैल पर सबसे बड़ी बात तो यह है कि प्रले मिसाइल को लॉंच करने के बाद हवा में ही इसकी ट्रेजेक्टरी यानी रास्ता को बदला जा सकता है जो अर्मीनिया को अजरबाईजान के खिलाफ महतपूर मिलिटरे इंस्टॉलेशन को टारगेट करने में काफी मदद करेगा व इसके लावा अर्मीनिया भारत से 84 अटेक्स खरिदने की भी डील साइन कर चुका है जिसकी पहली खेप इसी साल अगस्त में अर्मीनिया को डिलिवर कर दी गई ये डील भी 155 मिलियन डॉलर से जादा की कीमत पर साइन की गई थी मतलब देखने की कोशिश करें तो अभी त काफी बड़ा माइलिस्टोन साबित होगा लेकिन ये बात तो है कि भारत की तरफ से ब्रमोस और प्रले जैसी मिसाइल सिस्टम का सप्लाई करने की खबर सामने आने से तुर्की और अजर्बाइजान की हालत खराब हो गई है और ये देश आने वाले समय में इस डील को रोक की भारत मिसाइल सिस्टम और प्रले मिसाइल को लेकर बाचीत कर रहा है अर्मीनिया से ये एक काफी बड़ी डवलपमेंट है और ये अजर्बाइजान को एक मूतोड जवाब है भारत की तरफ से बरहाल दोस्तों बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ ये खबर कल्यानी की सबसीडिरी कमपनी भारत फोर्ज का ध्यान अफरीका और मिडलिश्ट के देशों पर होगा जहां पर इस तरह के आर्मन वाइकल की जरुवत काफी ज़्यादा है बड़ी बात तो ये है कि कल्यानी ग्रुप ना सिर्फ पैरामाउंट ग्रुप की तरफ से ओफर किये जान अफरीका और मिडलिश्ट के देशों के लिए हर तरह से एक अच्छा विकल्प है जो ध्यान में रखते हुए कल्यानी ग्रुप अब इन देशों के मार्किट में एंट्री करने की बड़ी योजना बना रही है और आने वाले कुछ मैनों में हमें इस पर अच्छी खबर भी देखने को मिल सकती है कुल मिला कर समझने की कोशिश करें तो जहां एक तरफ भारत अब अर्मीनिया और दूसरे देशों को ब्रमोस मिसाइल सिस्टम के साथ अपने दूसरे मिसाइल की सेल पर बातचीत कर रहा है और हम इसमें तेजी से आगे बढ़ रहे हैं वहीं दूसी तरफ हमारे देश की प्राइवेट कंपनिया भी लगातार अपने दौरा लोकल लेवल पर मैनुफेक्चर किये जाने वाले हतियारों की सप्लाई ग्लोबल लेवल पर करने की कोशिश कर रही है जो आने वाले समय में भारत को डिफेंस के छेतर में एक मजबूत और उभरता हुआ देश बनने की तरफ इशारा करता है बरहल दोस्तों इस वीडियो में तना ही लेकिन डिफेंस एक्सपोर्ट के छेतर से आ रही इन खबर के लिए और भारत के वैज्ञानिकों के लिए कमेंट बॉक्स में एक जहीं लिखना ना भूलिएगा साथी डिफेंस और वर्ल सेक्टर है उसंते डेल एक उसना कुछ नहीं अब सुन रहे तो अच्छी बात है आप सब कुछ मैं इंडिया हो रहा हुए उससे बाहर की कंट्री के साथ इच्विभी तो बारत वेकोनमिक अली gözट्रोंग बन रहा है उसके साथ डिफेंस सेक्टर में भी बारत च्रोंग बन तो उसके लिए हमेंड कभी दूसरे देश पे ना रहना पड़े दूसरे देश के साथ हमें हाथ खेलाना ना पड़े तो यह अची बात है और अजरबाइजान और उसके जो दूसरा तो इसलिए लोग भारत को दंकी देते हैं तो यह तो देखो पाई प्रांस हो भारत हो आप अभी किसी देश को दंकी नहीं दे सकते यह अब यह पुराना भारत नहीं है जो आप दंकी दोंगे फिर यूएंसी में जाएंगे बात करेंगे बाते सलती रहेगी कुछ महीनों, कुछ सालों तक यह नही is अब यह नहीं भारत तुरान बिसीजर लेता है तुरान आंशर भी आपको देता है तो दोस्तों आपको इस वीडियो के बारे में जो भी आपकी राय है हमारे हैं जरूर से comment में लिखना और आप यदि इंदिया से बिलोंग करते हो और हमारे देश को इतना प्यार करते हो तो comment में जई हिंध जरूर लिख देना ताकि हमें भी खुशी हो और हमें भी लगे कि हमारी यूटूब जो फैमिली है वो आगे बढ़ रही है तो दोस्तों आपकी राइज जरूर देना फिलाल दोस्तों हम चाहते हैं इस वीडियो से आपसे फिलाल विदाय ले और मिले और एक ने वीडियो में और नए एक टोपि वीडियो की जो नॉटिफिकेशन मिले सबसे पहले जैसे हम अपलोड करें तो फिलाल हम विदाय लेत एक वीडियो से मिलते हैं और एक ने वीडियो में आपके साथ तिल देन जैगें जैभारत